Fact that during a total solar eclipse the disc of the moon almost completely covers the disc of the sun. ये आपने देखा भी होगा कि जब सूर्य ग्रहण लगता है तो सूरज पूरी तरह चंद्रमा के पीछे छुप जाता है। इसको देखने के लिए दुनिया के बहुत सारे लोग कई जगह इकट्ठा भी होते हैं और ये एक हमारे पास एक फैक्ट दिया हुआ है। इसको फैक्ट को यूज़ करना from this fact and from the information that you can gather from solved examples 2.3 and 2.4 determine the approximate diameter of the moon. ये एग्जाम्पल्स में क्या है और इस फैक्ट को यूज़ करके हमें उसका डायमीटर बताना है। तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ये लिखते हैं कि एग्जाम्पल 2.3 में था क्या। एग्जाम्पल 2.3 अगर आप वापस जाओ समझने के लिए तो वहाँ पे उसने कहा था कि अगर ये अर्थ मान ली जाए तो अर्थ के दो डायमीट्रिकली ऑपोजिट एंड्स पे जो मून है वो एक एंगल थीटा वन सबटेंड करता है और इस थीटा वन की वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली उसने दी हुई थी 114 मिनट्स। ये आप एग्जाम्पल को पढ़ेंगे तो ये 114 मिनट का एंगल मून आपके अर्थ के डायमीट्रिकली ऑपोजिट एंड्स के ऊपर सबटेंड करता है और जो अर्थ है इसका मुझे जो इसका डायमीटर है वो उसने वैसे ही दिया हुआ है और मुझे पता भी है कि that is 1.276 into ten to the power seven metres मुझे ये पता है, ये उसने दिया हुआ था। और ये जो diameter d1 है, ये सॉरी ये जो डिस्टेंस d1 है अर्थ और मून का, ये मुझे वहाँ पे कैलकुलेट करना था। ये एग्जाम्पल 2.3 की स्टोरी है और उसको मैं एक बार सिंबल्स के फॉर्म में लिख लेता हूँ। ये मेरा एग्जाम्पल 2.3 का स्टोरी है जहाँ से मुझे ये D1 उसने निकालने को कहा था, ये डेटा और ये डेटा मुझे उसने दे रखा था। तो इसको मैं लिख लेता हूँ by parallax formula distance of the moon D1 is, इसको हटा देता हूँ, D1 is equal to ये जो डिस्टेंस है that is B1 divided by theta one. Theta one angle जो है ये होना तो रेडियंस में चाहिए, उसने मुझे मिनट्स में दिया था जिसको मैं अकॉर्डिंगली बाद में कन्वर्ट कर लूँगा ज़रूरत पड़ी तो। तो ये इतनी कहानी मेरे पास एग्जाम्पल 2.3 से आ जाती है। अब एग्जाम्पल 2.4 में क्या था? एग्जाम्पल 2.4 में उसने मुझे ये कहा था, इसको दो मिनट के लिए भूल जाएं, कि सन जो है, उसने मुझे सन की बात करी थी कि जो सन है वो मेरी आंख के ऊपर 1920 सेकंड्स का एक एंगल सबटेंड करता है। यानी कि यहाँ पे कोई टेलीस्कोप ले लिया जाए और सन को देखा जाए तो सन का जो टोटल डिस्क का एंगल है 11920 सेकंड्स बन जाता है। अब उसने मुझे एक इंटरेस्टिंग फैक्ट दे दिया कि टोटल सोलर eclipse में disc of the moon almost completely covers.
इसका मतलब क्या निकलता है कि आपका जो मून है वो इस इस लाइन को पूरी तरह फिट हो जाता है, भाई इस लाइन में पूरी तरह एंटर हो जाता है, इस लाइन में पूरी तरह भर जाता है और तभी वो सन पीछे छुपता है। इसका मतलब मुझे बताओ क्या क्या निकाल सकते हैं? क्या ये नहीं निकाल सकते कि मून भी 1920 सेकंड का एंगल सबटेंड करता है? ये घुमा फिरा के बात तो यही निकली कि अगर सन 1920 सेकंड का एंगल सबटेंड करता है और मून इस कोन में पूरी तरह फिट होता है तो मून भी तो 1920 सेकंड का एंगल सबटेंड करता है। तो ये मून का एंगल ये मेरे पास 1920 सेकंड है, ये D1 जो है ये ऊपर से निकल आया और ये ये चीज़ जो निकालनी है ये पैरेलैक्स फार्मूला से निकल आएगी। तो यहाँ पे मैं पैरेलैक्स फार्मूला लगा दूंगा इसमें। तो चलिए इसको पूरा करते हैं स्टोरी को। By parallax formula diameter of the moon, ये जो डायमीटर है ये diameter is equal to this D one into this theta. अब डी वन क्या है, B one by theta one ऊपर से डाल लिया, ये थीटा ये, भाई ये स्टोरी समझ आ जाए तो सब सही हो जाता है। अच्छा अब अब इनमें मैं वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ। बाय एग्जाम्पल 2.3 B1 का वैल्यू इतना है, B1 यानी कि डायमीटर ऑफ अर्थ ये पता है, सिग्निफिकेंट फिगर भी नोट कर लेता हूँ, चार हैं। बाय एग्जाम्पल 2.3 थीटा वन 114 मिनट दिया हुआ है, ये वाला 114 मिनट, इसको 114 को यहाँ डाल दूंगा, ये मिनट्स है इसके सेकंड्स बना लूँगा, क्यों? क्योंकि मुझे 1920 सेकंड्स में है तो दोनों का यूनिट मैं सेम कर लेता हूँ। ये थीटा जो है ये 1920 सेकंड है तो इसमें सब्सटीट्यूट करता हूँ, सब्सटीट्यूट करके इसको देखिए बी वन ये आ गया, थीटा वन ये आ गया सेकंड्स में है, 1920 दिया हुआ है, ये इन सबको मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास जो स्टोरी आती है उसको मैं सिग्निफिकेंट फिगर के हिसाब से इसमें कितने थे, चार, इसमें थे तीन, तो मैंने आंसर में तीन रख लिए, three point five eight into ten to the power six metres, ये इसका आंसर बनता है।